फ्रेंड्स पहले हमें यहाँ पर स्केल की हेल्प से एक लाइन ड्रॉ करना है। लाइन के मेजरमेंट मैं आपको बता रहा हूँ, आप बहुत केयरफुली यहाँ पर एक एक नोट कीजिए। आपको यहाँ पर नाइन सेंटीमीटर का एक लाइन ड्रॉ करना है नीचे। ये लेंथ होगी हमारे रेक्टेंगल की। पहले हम लोग एक रेक्टेंगल ड्रॉ कर रहे हैं ताकि हम लोग इसका फ्रेम दे पाएँ। फिर 2.5 सेंटीमीटर विड्थ के साथ हम लोग पूरा रेक्टेंगल एक ड्रॉ कर लेंगे। आपको ध्यान रखें ये रेक्टेंगल हम लोग इसलिए ड्रॉ करें ताकि हम लोग इसके अंदर ही diagram को ड्रॉ करें और बिल्कुल सही शेप, एग्जैक्ट शेप के साथ हमारा diagram ड्रॉ हो जाए। तो पहले आप लोगों को यहाँ पर 9.5 सेंटीमीटर का, यहाँ पर 9 सेंटीमीटर का लाइन ड्रॉ करना है लेंथ, और 2.5 सेंटीमीटर का विड्थ ड्रॉ करना है। अब इस रेक्टेंगल को आप लोग लाइटली इरेज कर लीजिए कि सिर्फ आपको दिखाई दे, और भी लाइट आप लोग इरेज कर सकते हैं क्योंकि इसके अंदर हमें diagram को ड्रॉ करना है। मैं थोड़ा कम इरेज किया ताकि आपको भी हल्का हल्का दिखाई दे। फिर उसके बाद गाइस आप लोगों को इसके अंदर क्यूबॉइड्स ड्रॉ करने हैं। Cuboidal epithelium वाला ड्रॉ करें तो क्यूबॉइड्स ड्रॉ करना है। ये हाफ ड्रॉ करेंगे एंड का, दोनों एंड्स के हाफ हाफ ड्रॉ करेंगे। और आपको ध्यान रखना है यहाँ पर अब हम क्यूब शेप पे ड्रॉ करने वाले हैं हर एक को, और हमें इसे बिल्कुल स्ट्रेट ड्रॉ नहीं करना है, कर्व्स रखने हैं। देखिए आप देख सकते हैं मैं कर्व रख रहा हूँ लाइन को, थोड़ा थोड़ा कर्वी मैनर में ड्रॉ करना है हमें। एक क्यूब हमने ड्रॉ कर लिया, सेम मैनर में आपको राइट साइड पूरे यहाँ पर क्यूब ड्रॉ कर लेने हैं, टू या थ्री जितने भी आ जाए आप लोग उतने ड्रॉ कर लीजिएगा। आपको ध्यान रखना है दोनों एंड्स पर डिस्कनेक्टेड क्यूब आपको ड्रॉ करना है, जैसे लेफ्ट हैंड साइड पे मैंने किया हुआ है। गाइस अगर आपको किसी और diagram में प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, मैं आपका इंस्टेंट रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करूंगा। अब यहाँ पर हम लोग एक और क्यूबॉइड बना लेते हैं। ये हमने बना लिया cuboidal epithelium. अब गाइस इसके बाद हम लोगों को सिंपली इसके अंदर न्यूक्लियस ड्रॉ करना है और बेस मेम्ब्रेन ड्रॉ करना है। तो पहले हम लोग न्यूक्लियस ड्रॉ करते हैं। तो आप लोगों को जो हाफ वाले उनके अंदर ड्रॉ नहीं करना, सिंपली जो कंप्लीट वाले क्यूब हैं उनके अंदर बस ड्रॉ करना है। तो आप मुझे स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर दीजिए, कुछ इस तरह की लाइंस भी ड्रॉ कर लेनी है इसके अंदर। सेम मैनर में आप लोगों को सभी में कर लेना है। यहाँ पर जो तीन मैंने बनाया, आपने भी थ्री ही बनाए होंगे, तो सब में आप लोगों को सेम बिल्कुल न्यूक्लियस ड्रॉ कर लेना है। अगर आप लोग इसे प्रोजेक्ट के लिए, एग्जाम के लिए ड्रॉ कर रहे हैं तो बहुत स्टेप स्टेप और केयरफुली ड्रॉ कीजिएगा ताकि आप लोग बिल्कुल परफेक्शन के साथ इसे ड्रॉ कर पाएं। अब गाइस हम लोगों ने ये तो ड्रॉ कर लिया है। इसके बाद आप लोगों को सिंपली नीचे स्केल को प्लेस करना है, थोड़ा दूरी में प्लेस कीजिएगा। ये है बेसमेंट मेम्ब्रेन, बेसमेंट मेम्ब्रेन। आप लोगों को डॉटेड लाइन की हेल्प से इसे ड्रॉ करना है। स्पेस के स्पेस दे दे के आप लोगों को थोड़े थोड़े डॉट्स बनाते जाने हैं। ये हमने ड्रॉ कर ली। अब इसके अंदर आप लोग फ्री हैंड भी ड्रॉ कर सकते हैं, एक एक डॉटेड लाइन और ड्रॉ कर लेनी है आपको। आप इसे फ्री हैंड ड्रॉ कर लीजिएगा ताकि इजीली ड्रॉ हो जाए। ये मैंने ड्रॉ कर ली। तो गाइस ये कुछ इस तरह से हमने इस diagram को ड्रॉ कर, कर लिया कंप्लीट। आप लोग इसे यहाँ पर स्क्रीनशॉट चाहें तो कर सकते हैं। अब हम लोग इसकी फर्दर लेबलिंग कर देते हैं।
देन आफ्टर गाइस ये हमारा लेबल diagram हो जाएगा कंप्लीट। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करने के साथ वाले बेल आइकन को टर्न ऑन करना मत भूलिएगा। और अगर आपको किसी और diagram में प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।